आम आदमी पार्टी इन दिनों मुश्किल दौर से गुजर रही है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले से गदगद Kejriwal एंड कंपनी की खुशी ज्यादा दिनों तक नहीं टिकी। वहीं Satendra Jain और Manish Sisodia के बाद अब Kejriwal के जेल जाने की भविष्यवाणी शुरू हो गई है। BJP के बाद Congress के नेता भी Kejriwal पर हमलावर हैं। Congress नेता Sandeep Dixit ने केंद्र सरकार द्वारा दिल्ली में लाए गए अध्यादेश पर अपनी प्रतिक्रिया दी और Kejriwal पर जमकर निशाना साधा। Sandeep Dixit ने कहा कि ये Kejriwal की नाकाम सरकार है, वो भ्रष्टाचार के दलदल में काफी नीचे तक दबे हुए हैं और इसी वजह से किसी भी दिन देश के इतिहास में ऐसा हो सकता है कि एक चुनी हुई सरकार का मुख्यमंत्री 8-10 दिनों के लिए जेल जाए। समस्या यह है कि ऐसा कोई और दूसरा मुख्यमंत्री नहीं है जो इतना असभ्य हो। आप दिल्ली में किसी से या फिर एलजी से पूछ सकते हैं, कोई भी मुख्यमंत्री से बात नहीं करना चाहता है क्योंकि वो खराब भाषा का इस्तेमाल करते हैं। दरअसल दिल्ली में अधिकारियों को लेकर चुनी हुई सरकार और उपराज्यपाल के बीच घमासान मचा हुआ है। सबसे ज्यादा विवाद सरकारी अफसरों के ट्रांसफर पोस्टिंग को लेकर है। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने अपने आदेश में कहा था कि अधिकारियों के ट्रांसफर पोस्टिंग का अधिकार दिल्ली की सरकार के पास ही रहेगा, लेकिन अदालत के आदेश के करीब एक हफ्ते बाद केंद्र सरकार ने एक अध्यादेश लाया है, जिसके बाद आम आदमी पार्टी बिफर उठी है और इस अध्यादेश का खुलकर विरोध कर रही है। इस अध्यादेश के जरिए दिल्ली में ग्रुप ए और दानिश्क कैडर के अधिकारियों के ट्रांसफर और उनके खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई के लिए national capital civil service authority का गठन कर दिया गया है। यहाँ बता दें कि दानिश्क का मतलब दिल्ली, अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप, दमन एंड द्वीप, दादरा एंड नागर हवेली से है। अधिकारियों के ट्रांसफर पोस्टिंग को लेकर लाए गए नए अध्यादेश में जिस प्राधिकरण के गठन के बारे में कहा गया है, उसमें दिल्ली के मुख्यमंत्री इस प्राधिकरण के अध्यक्ष होंगे। इसके अलावा दिल्ली के मुख्य सचिव और गृह प्रधान सचिव इसके सदस्य होंगे। इस प्राधिकरण को ट्रांसफर पोस्टिंग का हक तो होगा, लेकिन इस पर अंतिम मुहर उपराज्यपाल की ही लगेगी। Kejriwal सरकार इस अध्यादेश को असंवैधानिक बताकर इसे अदालत में चुनौती देने की बात कह रही है। हालांकि BJP के सभी नेता इस अध्यादेश को दिल्ली की जनता की भलाई से जुड़ा हुआ बता रहे हैं। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।